हेलो दोस्तो कैसे आप सब ड्रीम्स मोटो में एक बार फिर आपका स्वागत है जो भी स्टुडेंट जिन्होंने नीट एक्जाम 2023 में पार्टिसिपेट किया था और नीट एक्जाम 2023 के रिजल्ट के बेसिस पर मध्यप्रदेश के जो आयूस कॉलेज़स हैं उनमें एड्मिशन लेने के बारे में सोच रहे हैं तो स्टुडेंट बहुत जादा कंफ्यूजन में कि जो कांसिलिंग प्रोसेस है वो कब से स्टार्ट होगी जो मध्यप्रदेश के जो भी आयूस मेडिकल कॉलेज़स हैं जısे BMS के लिए, BHMS के लिए, Bums के लिए, BNYS के लिए जो भी सरकारी और जो प्राइबेट मेडिकल कॉलेज़स हैं उनमें एड्मिशन की प्रोसेस कब से स्टार्ट होगी जो counseling process है वो कब start होगी comment section में भी मध्यप्रदेश IU's counseling 2023 से related बहुत सारे questions जो है वो students ने पूछे है students continue question पूछ रहे हैं कि मतलब मध्यप्रदेश की counseling process है 2023 के लिए जो IU's medical colleges के लिए वो कब से start हो मध्यप्रदेश IU's counseling 2023 से related जो भी important information बगेरा है जो भी notification है वो आपको जो IU's counseling की जो official website है उस पर देखने को मिलेगी अब student इस बात को लेकर थोड़े doubt में कि मतलब ऑल इंडिया लेबल पर जो नीट के लिए counseling process है वो start हो चुकी है तो मध्यप्रदेश में जो भी IU's के medical colleges हैं उनकी जो counseling process है वो कब start होगी तो इसके लिए एक बार हम जो previous year की counseling process है उसके बारे में बात करेंगे कि जो previous year में जो need contact करवाया गया था और उसके कितने दिनों बाद मतलब जो counseling process है वो start होई थी ठीक है तो पिछले साल need जो है 2022 में 17 जोलाई 2022 को conduct करवाया गया था ठीक है जिसका result जो है वो 7 September 2022 को declare किया गया था और जो मधिपर्देश में जो IU's counseling है 2022 के लिए वो December 2022 में start होई थी मतलब मेली आप देख रहे हैं कि जो need का result है उससे लगबग 2 महीने के time duration के बाद जो मधिपर्देश में IU's medical colleges के लिए जो counseling process है वो start की गई थी ठीक है तो अगर इस साल हम बात करें तो इस साल जून 2023 में जो need का result है वो declare किया गया है तो अगर हम मतलब previous year के जो data है उसके बारे में देखे तो उससे तो एक idea लगाया जा सकता है कि जो counseling process है वो हो सकता है कि September 22 तक start हो जाए जो previous year का जो data है और उसकी तरह जो क्यूंकि हर बार इसी तरीके से जो counseling process है वो conduct करवाई जाती है कि जो need का result है और counseling process की जो starting date है उसमें लगबग 2 महीने का duration time period रहता है तो इस साल 2023 में जो मध्यप्रदेश में आयूस medical college में जो admission के लिए counseling process है वो हो सकता है कि September 2023 से start हो जाए हो सकता है September के first week में ही start हो जाए तो आप में से जो भी student जो सोच रहे हैं कि मतलब उन्हें आयूस medical college में 2023 में admission लेना है और जन्होंने need exam में participate किया है उससे पहले जो भी All India label पर counseling process है वो conduct करवाई जाएगी तो जैसे All India के जो भी student है जिने माल लीजिए कि मध्यप्रदेश में admission लेना है जो भी सरकारी आयूस medical colleges है उनमें अगर All India में से किसी भी student को admission लेना है तो उसके लिए जो है All India label पर counseling process कंटेक्ट करवाई जाएगी और student उसमें participate करके उनको मध्यप्रदेश जो state है वहाँ पर जो seat है वो alert की जाएगी ठीक है और जब ये process continue complete हो जाएगी तो उसके बाद state counseling process स्टार्ट होगी और फिर जो भी student जो मध्यप्रदेश इस्टेट से बिलॉंग करते हैं और जिन्हें नीट exam के result के basis पर जो भी मध्यप्रदेश में सरकारी प्राइबेट आयूश medical colleges हैं BMS के लिए, BHMS के लिए, BOMS या BNYS के लिए तो तब वहाँ पर जो counseling process है वो start होगी जो MPIU's counseling 2030 है उससे related अभी जो notification है उसको official website पर release नहीं किया गया है जैसे ही official website पर जो counseling process है उससे related किसी भी notification को release कर दिया जाएगा तो आपको इस channel के थुरू जो भी information है वो बता दी जाएगी अगर counseling से related या documents जो important है counseling के लिए उससे related कोई भी doubt कोई भी confusion है तो आप comment section में question पूछ सकते है hope so दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like ज़रूर करें thank you so much for watching